तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? और आज हम ऑफलाइन आवेदन भरने जा रहे हैं bilaspur jila nyayalay में जो निकली हुई है भर्ती उस पर, और इसके बारे में पूरी मैं डिटेल्स आपको बताने वाला हूँ। इसके अलावा दूसरी बात यह है कि बहुत सारे आवेदन जो है गलत हो रहे हैं दोस्तों। मेरे टेलीग्राम चैनल पर बहुत सारे लोग जो है ऐसा बता रहे हैं कि उनका आवेदन निरस्त हो गया, और ये बड़ा ही दुखद है कि इतना मुश्किल से तो कहना चाहिए जॉब आता है और जॉब आने के बाद हम आवेदन भरते हैं और आवेदन जो है क्या हो जाता है, गलत हो जाए। तो इस सब का कारण क्या है? इस सब का कारण यह है कि आप एक तो वीडियो को देखते नहीं हो। देखिए जो आवेदन जिसने ये आवेदन बनाया है कितने पेज का है देख लीजिए, ये है चौदह पेज का। चौदह पेज को आप जो है पढ़ने में चौदह मिनट नहीं लगाते तो कैसा आवेदन गलत नहीं होगा बताइए। सबसे पहले आवेदन को अच्छी तरह से पढ़िए, उसके बाद ही आवेदन भरिए कृपा करके। और चलिए इस वीडियो में मैं जो है एक्चुअल में पॉइंट आउट कर दिया हूं कि किस जगह पर गलती होने से आवेदन जो है निरस्त हो रहा है। तो सबसे पहले तो यही देख लो, ये जितना जिला कोर्ट में आपको डिब्बा में भरना है, डिब्बा में डालना है, ठीक है ना, आवेदन को, वहाँ पर आप यहाँ पर क्या लिख रहे हो, पता लिख रहे हो, स्पीड पोस्ट करा रहे हो, यहाँ पर वर्ग लिख रहे हो, यहाँ पर jila nyayalay सत्र bilaspur लिख रहे हो। अरे भाई आप डब्बा में जाके डाल रहे हो तो उस सब का लिखने का कोई मतलब ही नहीं है। फिर आप यहाँ पर देखिए, पढ़ते नहीं हो आप, समस्या यही है। ये पेज नंबर आठ में देखिए, और यही है पेज नंबर आठ, यहाँ पर स्पष्ट जो है चीज़ें लिखी हुई हैं, ये देख लीजिए। देखिए बंद लिफाफे में जिस पर स्पष्ट रूप से आवेदित पद स्टेनोग्राफर एवं स्टेनो टाइपिस्ट एवं सहायक ग्रेड थ्री तीन जिस पद हेतु आवेदन प्रस्तुत किया जा रहा है कि पदों पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र लिखा हो, jila evam satra न्यायाधीश bilaspur के कार्यालय में रखे ड्रॉप बॉक्स में डाले जा सकेंगे। अरे भाई तो ये लिफाफा है, इसके अंदर आवेदन बंद कर दो, सब डॉक्यूमेंट को लेकर ऊपर में लिख दो, जैसे उदाहरण के लिए सहायक ग्रेड तीन के पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन पत्र, और बाकी सब लिखने की क्या जरूरत है बताइए। अब कहेंगे कि सर ऐसा लिखेंगे तो रिजेक्ट थोड़ी करेंगे। देखो भाई, सरकारी कार्यों में ना उतना ही चीज लिखिए जितना कि जरूरी है। एक्स्ट्रा लिखेंगे तो उसके बाद आवेदन निरस्त होगा कि नहीं होगा इसके बारे में मैं नहीं कह सकता, लेकिन फिलहाल आपको इतना ही लिखना है अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो, ठीक है। और इसके बाद अगर कोई आवेदन निरस्त करता है ना तो जाकर सीधा ये आवेदन दिखा के बोलो कि आप लोगों ने ऐसा आवेदन दिया है, उसके हिसाब से मैंने फॉर्म भरा है, और उस पर ही मानते तो आप सीधा कोर्ट में स्टे कर लगा सकते हो, ठीक है। इसी आवेदन के बेस पर ये जो आवेदन निकला होता है ना, ये अक्षरशः इसका पालन किया जाता है। आप चीज़ों को समझिए, इसमें एक एक शब्द का पालन किया जाता है। अगर इस एक एक शब्द के हिसाब से आपने जो आवेदन भरा है तो कोई माई का लाल नहीं है जो आवेदन आपका निरस्त कर सके, ठीक है। अब चलिए आवेदन भरते हैं, कहाँ गलती होती है इसको देखो। सबसे पहले तो ये जो फोटो है ना, इसी में गलती होती है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, आवेदन पत्र में आवेदक का स्वप्रमाणित नवीनतम फोटो चस्पा होना चाहिए। यहाँ पर दिनांक नाम कुछ बोला है क्या? नहीं बोला है। आप यहाँ देख लो, आवेदन फॉर्म को देख लो, ये, ये यहाँ पर है। आवेदक का स्वहस्ताक्षरित नवीनतम पासपोर्ट साइज फोटो, स्वहस्ताक्षरित बोला है ना, ना इसमें नाम लिखने को बोला है ना दिनांक लिखने, जबरदस्ती का मत लिखिए ना, एक फोटो चिपका उसमें दस्तखत कर दो, खत्म बात। अब इसमें फिर बोलोगे सर नाम और दिनांक लिखने से फॉर्म गलत थोड़ी होगा, तो भाई ऐसा जरूरी नहीं है कि ना हो, ये हो भी सकता है क्योंकि बोला नहीं गया है, जितना बोला जाए उतना ही कीजिए। आवेदित पद का नाम सहायक ग्रेड थ्री, अब इसमें गलती के कारण जो है नाम, आवेदन निरस्त हो रहा है। ये जो आप लिख रहे हो ना, ये आप दसवीं के मार्कशीट से लिखो भाई, जो कुछ भी यहाँ लिख रहे हो, और अदर से मत लो, आधार कार्ड से मत लिखो इसको, भले आधार कार्ड में आपका कुछ भी लिखा हो, इसको दसवीं के मार्कशीट से ही नोट करना है तुमको। ये जो पत्र व्यवहार, ये सब में गलती नहीं होता है, यहाँ पर आपको क्या भरना है सब चीज जानते हैं। जन्म तिथि में सब गलती कर रहे हैं, जन्म तिथि में भाई गलती क्या हो रहा है, कोई अपना जन्म तिथि गलत नहीं लिखता, लेकिन इसको सब लोग मिस करें। यहाँ पर देखो लिखा है एक जनवरी 2023 को आयु, स्पष्ट लिखा है। अरे आप एक जनवरी 2023 के डेट में आयु कैलकुलेट करो ना, तो लोग आज के डेट में आयु जो है कैलकुलेट करके भर रहे हैं एक जुलाई 2023 के डेट में, सात महीने छोटे हो गए, सॉरी सात महीने छोटे हो गए, और इसके कारण जो है पूरा आवेदन आपका निरस्त हो गया मान के चलिए। आगे देखिए, इन सब में कोई गलती नहीं होता, ये सब जो है भरते हैं। इसमें गलती हो रहा है, देखिए रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन क्रमांक एवं दिनांक। देखो रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन क्रमांक एवं दिनांक क्या होता है, जो रोजगार कार्यालय उसमें पंजीयन दिनांक तो आपको ये क्रमांक मिलता ही है, ये दिनांक क्या है, जिस दिन आप अपना पंजीयन कराओगे ना उसी दिन का यहाँ पर दिनांक जो है होता है, उसे ही आपको उसमें लिखना है। जैसे तीन जुलाई 2016 को ये क्या हुआ है, पंजीयन हुआ है। यहाँ पर कई बार कई आवेदन में वैधता दिनांक पूछते हैं, तो वैधता क्या है, जिस डेट में वो जो रोजगार पंजीयन है मृत हो जाएगा, अर्थात अगर ये मान लीजिए 2016 में हुआ है ना, तो ये कब तक वैलिड रहेगा, जुलाई 2019 तक, तो वो क्या होगा, इसका वैधता दिनांक होगा। तो इसके कारण कई सारे आवेदन जो है गलत हुए हैं अभी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं तो देखो इसमें गलतियां हो रहा है, दो लड़के लोगों ने यहाँ पर गलती की है। अब देखो यहाँ पर पूरा लिख रहे हैं छठवीं, सातवीं, आठवीं, दसवीं, बारहवीं, स्नातक, पीजीडी से सब लिख रहे हैं, लेकिन कई लोग क्या कर रहे हैं, जो जरूरी चीज़ है उसी को नहीं डाल रहे हैं। एक लड़का मेरे को फ़ोन किया था कि सर मैं पांचवी का मार्कशीट भूल गया हूँ भृत्य के पद में। अरे तो भाई वही तो मेन मार्कशीट है, उसी को तुम भूल गए, इधर दसवीं बारहवीं पूरा तुम संसार लगा रहे हो। सहायक ग्रेड थ्री का फॉर्म भर रहे हो ना आप, क्या मांगा है, तीन ठो तो योग्यता मांगा है। आप देखो ना यहाँ पर, ये देखो आपको क्या चाहिए, यहाँ पर दिया है कि आपको चाहिए स्नातक का मार्कशीट चाहिए, यहाँ पर एक पीजीडीसी या डीसीए का चाहिए, यही तो दो ठो है और तो कुछ है ही नहीं। मैं तीन बोल दिया। एक दसवीं का मार्कशीट क्यों लगाए हैं, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ के प्रमाणित के लिए। तो तीन ठो लगाओ ना भाई, पैंतीस ठो क्यों डाल रहे हो, फालतू का काहे अपना पैसा बर्बाद कर रहे हो आप। कौन बोला है बाकी सबका लगाने के लिए, कहीं तो नहीं बोला हुआ है भाई।
लेकिन कई जने ऐसे करेंगे, ये दसवीं का लगाएंगे, बारहवीं का लगाएंगे और कॉलेज का भूल जाएंगे। तो सर जो है कलेक्ट्रेट में बारहवीं लेता था तो मैं जो है उसी को याद आया तो मैं स्नातक भूल गया। अरे भाई, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा तो क्या होगा बताइए। न्यूनतम योग्यता का मार्कशीट आप नहीं लगाएंगे, याद रखिए ना, दसवीं का उत्तीर्ण का यदि आप मार्कशीट ऐड नहीं करेंगे तो प्रमाण, जन्म प्रमाण पत्र कैसे प्रूफ होगा बताइए। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर लोग गलती कर रहे हैं। ये जितने भी प्रमाण पत्र है भाई, इसमें जो भी आप संलग्न है उसमें आपको स्वप्रमाणित करना है, उसमें एक दस्तखत बनाना है, ठीक है। और यदि आप स्वप्रमाणित नहीं करते हो तो फॉर्म वहां से सीधा मान के चलो रिजेक्ट हो जाएगा। अब यहां पर देखिए, जो संलग्न है आपके इस आवेदन के साथ उसको संलग्न लिखिए, जो संलग्न नहीं है उसको नहीं लिखिए। अब कहीं आप स्नातक, यहाँ पर जैसे कि उदाहरण के लिए हायर सेकेंडरी स्कूल प्रमाण पत्र आपने यहाँ लिख दिया संलग्न है कह के, अब वो प्रमाण पत्र इसमें है नहीं तो फिर एक से आवेदन निरस्त करने का ऑप्शन नहीं बन गया। इसको जो है उसको लिखो ना भाई। ये और एक देखो, इसके कारण बहुत सारे आवेदन जो है निरस्त हो रहे हैं। स्पष्ट बोला हुआ है ना कि आधार कार्ड या फिर कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस की जो है छाया प्रति संलग्न करें करके कहाँ पर बोला हुआ है। और यहीं पर जो है आप लोग आवेदन को ठीक से पढ़ते नहीं और यहीं से सब चीज़ प्रॉब्लम जो है क्रिएट होता है। यहाँ पर देखो, आवेदन पत्र में आवेदक का स्वप्रमाणित नवीनतम फोटो चश्मा होना चाहिए तथा पहचान पत्र के रूप में आधार कार्ड आदि की स्वप्रमाणित छाया प्रति संलग्न बोला है कि नहीं बोला है। और अगर आप यहाँ पर नहीं लगाते हो तो आवेदन निरस्त नहीं होगा क्या? सिंपल, बिल्कुल निरस्त होना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कई लोग जो है डेट को अपना डेट ऑफ बर्थ डाल रहे हैं, आन तान डेट डाल रहे हैं। अरे जिस डेट में आवेदन भर रहे हो उस डेट को लिखो ना भाई, सिंपल बात है। यहाँ पर कई जने का जो है गलत हो रहा है। आप जो सिग्नेचर, या तो आप सिग्नेचर करना भूल जा रहे हो और सिग्नेचर भूलोगे तो फिर आवेदन तो तुरंत निरस्त है। दूसरा, कुछ लोग ये गलती करें, यहाँ पर अलग सिग्नेचर मार दे रहे हैं और यहाँ फोटो में अलग सिग्नेचर, ये ले लीजिए, तो ये आवेदन निरस्त कर होने का उपाय नहीं है तो क्या है। और उसके बाद और आवेदन आपको निरस्त कराना है तो अपना जो स्वप्रमाणित करा रहे हैं डॉक्यूमेंट उसमें अलग सिग्नेचर मार दीजिए। नाम एवं पूरा पता, इसमें तो कोई मिस्टेक है नहीं। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, तो यहाँ पर स्पष्ट लिखा है ये दोनों अनिवार्य रूप से भरे, तो आपको ये अनिवार्य रूप से भरना है। लेकिन इसमें अगर कहीं आप गलत भर दोगे ना तो कोई आवेदन निरस्त नहीं होने वाला है, ठीक है। अगर खाली छोड़ोगे ना तो निरस्त मान के चलो, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया कि गलतियाँ कहाँ हो रही है, कहाँ पर से आवेदन निरस्त हो रहा है। तो दोस्तों ठीक से भरिए भाई आवेदन को, और वीडियो आपको अच्छा लगा हो ना तो इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का आवेदन जो है निरस्त हो रहा है। धन्यवाद दोस्तों, शुभ रात्रि।